गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, तो कैसे हो आप सभी? आई होप कि आप सभी लोग अच्छे ही होंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि हमने लास्ट एपिसोड में देखा था कि जाओ डायनेस्टी को सपोर्ट के लिए जनरल वी की जरूरत थी, इसलिए युवान के फादर ने युवान को जनरल वी के पास जा उन्हें अपने साइड आने के लिए मनाने को कहा था। साथ ही याओ याओ ने युवान को एक काफी पावरफुल सा ड्रैगन बोन को कल्टीवेट करने के लिए भी दिया था। अब आगे जहाँ हम इस एपिसोड की शुरुआत में युवान के मॉम डैड और उनके कुछ सोल्जर्स को युवान के साथ देखते हैं, क्योंकि युवान अब यहाँ से जनरल वी के पास जा रहा होता है उन्हें मना अपनी साइड लाने के लिए। इसलिए युवान की मॉम काफी ज्यादा इमोशनल हो युवान से कहती है कि तुम अपना ध्यान रखना और जल्दी से वापस आना। अब इस पर युवान कहता है कि मॉम आप मेरी फिक्र मत करो, आप मुझे वहाँ पर अकेला थोड़ी ना भेज रहे हो, बल्कि इतने सारे सोल्जर्स के साथ भेज रहे हो, ऊपर से जनरल जियान भी हमारे साथ हैं, इसलिए आप मेरी फिक्र मत करो, मैं जल्दी ही वापस आ जाऊंगा। अब इस पर युवान के डैड जनरल जियान से कहते हैं कि युवान और याया को तुम जरा संभाल के वहाँ पर लेकर जाना और उनका ध्यान भी रखना। पर इतना कहते ही हम वहाँ पर वेई को भागता आता हुआ देखते हैं, जो सीधा युवान की मॉम को ग्रीट करते हुए कहने लगती है कि प्लीज आप मुझे भी युवान के साथ जाने दीजिए, उसका मुझ पर बहुत ही एहसान है, इसलिए मैं भी उसे वहाँ प्रोटेक्ट करूंगी और उसका अच्छे से ख्याल भी रखूंगी। अब यह सुनते ही युवान की मॉम वहाँ मान जाती है और वेई को भी युवान के साथ जाने को दे देती है। तभी अब उन लोगों का सफर यहाँ से जनरल वी के क्लेन तक जाने के लिए शुरू हो जाता है। और तभी हम उस घोड़ा गाड़ी के अंदर देखते हैं जहाँ युवान के सामने याओ याओ और वेई बैठी हुई होती है। अब युवान के सामने दो खूबसूरत लड़कियां बैठी थी, तो वो ना चाहते हुए भी उन्हें ही देखने लगता है। पर वेई और याओ याओ को यह देखकर बिल्कुल भी अच्छा फील नहीं हो रहा होता है, इसलिए याओ याओ युवान से पूछ ही लेती है कि तुम हमें इस तरह से क्यों देख रहे हो। अब इस पर युवान बातों को चेंज करते हुए कहने लगता है कि आज का मौसम कितना अच्छा है ना, जिस पर याओ याओ तुरंत ही अपने पास से एक टेक्निक स्क्रॉल को बाहर निकाल युवान को देते हुए कहती है कि जब तुम्हारे पास इतना ही फ्री टाइम है तो चलो तुम यहाँ बैठ इस टेक्निक की प्रैक्टिस करो, जिससे तुम्हारी फिजिकल पावर्स और भी ज्यादा बढ़ जाएंगी, जो तुम्हें जनरल वी के क्लेन में भी काफी ज्यादा काम आएगी। अब इस पर युवान को तो वहाँ उस टेक्निक को देख कुछ भी समझ नहीं आ रहा होता है, इसलिए वो वहाँ कहता है कि याओ याओ मैं आपको थोड़ा और वाइन दे दूंगा, इसलिए क्या आप मेरी इसमें थोड़ी मदद कर सकती हैं? अब यह सुनते ही टुनटुन वहाँ युवान को वहाँ जोर जोर से काटने लगता है कि जब देखो मेरे याओ याओ को मक्खन लगाते रहता है, मैं तुम्हें आज बिल्कुल नहीं छोड़ूंगा। अब यह देख वेई को वहाँ युवान पर हंसी आ जाती है। अब यह देख कर युवान वहाँ अपने पास से एक काफी रेयर टेक्निक स्क्रोल को बाहर निकाल वेई को देते हुए कहता है कि चलो अब तुम भी इसकी प्रैक्टिस करो, तुम्हारे पास भी काफी टाइम है ना मुझ पर हंसने का। पर वो टेक्निक काफी ज्यादा रेयर थी, इसलिए वही शुरुआत में उसे लेने से मना करती है, पर बाद में वो मान ही जाती है। तभी अब वो लोग यहाँ से इसी तरह से आगे की ओर बढ़ रहे होते हैं, जहाँ गाड़ी के अंदर ही वही अपनी प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर चुकी होती है। अब युवान भी याओ याओ की दी गई टेक्निक को ड्रॉ कर प्रैक्टिस कर रहा होता है, पर यह देख याओ याओ वहाँ तुरंत ही युवान को एक जोरदार सा थप्पड़ मार देती है क्योंकि वो गलत था। पर यह देख टुनटुन को तो वहाँ काफी ज्यादा मजा आ रहा था। तभी इसी तरह से वो लोग आगे बढ़ते हुए रात होने पर वहीं जंगल में रुक खाते पीते और आराम कर अपनी अपनी प्रैक्टिस कर रहे होते हैं, जहाँ इसी तरह से कई दिन बीत जाते हैं। रात से दिन और दिन से रात हो जाता है। तभी अचानक से युवान की नजर वहाँ प्रैक्टिस कर रही वेई के ऊपर पड़ जाती है, जिसके अंदर से एक अलग ही तरह की स्पिरिचुअल एनर्जी बाहर निकल रही होती है। इसलिए वो उसे देख वहाँ कहने लगता है कि ऐसा लग रहा है जैसे वे यहाँ अपनी एट मेरिडियन को अनलॉक करने वाली है। साथ ही वे के अंदर भी वहाँ कुछ हलचल हो रही होती है। पर तभी युवान वहाँ वेई को देख बताते हुए कहता है कि मैंने सुना है कि क्यू आई रियलम में पहुँचने पर किसी भी पर्सन की उसकी स्पिरिचुअल पावर के अंदर कोई भी कलर होता ही नहीं है। पर वेई के अंदर से काफी खतरनाक सा पर्पल ऑरा बाहर निकल रहा है, जिसका मतलब है कि वेई काफी खास लड़की है। इसी के साथ वहाँ वेई के अंदर से काफी तेज एनर्जी रिलीज भी हो रही होती है, जिसे देखकर वो दोनों के दोनों वहाँ हैरान थे। और तभी वेई की प्रैक्टिस अब वहाँ कंप्लीट हो चुकी होती है, पर वेई को वहाँ कुछ भी समझ नहीं आ रहा होता है। इसलिए याओ याओ वेई के पास जा उसे वहाँ चेक करते हुए कहने लगती है कि वेई तुम तो एक काफी स्पेशल पर्सन हो, तुम्हारी मेरिडियन तो यहाँ काफी ज्यादा स्पेशल है क्योंकि ये यहाँ यिन और यान की पावर से मिलकर के बना है, जो कि काफी कम लोगों के पास में होता है। पर जिनके भी पास में ऐसी मेरिडियंस होती हैं, वो लोग जन्म से ही काफी ज्यादा पावरफुल पर्सन होते हैं, पर उन्हें हमेशा ही अपनी यिन और यान की एनर्जी को बैलेंस करना पड़ता है, जिससे उनके आगे की मेरिडियंस काफी आसानी से अनलॉक हो सकते हैं। इसलिए मैं तुम्हें अब एक टेक्निक स्क्रॉल देती हूँ, जिसकी तुम प्रैक्टिस कर अपने अंदर की यिन और यान एनर्जी को काफी आसानी से बैलेंस रख सकती हो। जिसके बाद युवान भी वहाँ अपने रॉयल फैमिली की एक टेक्निक स्क्रॉल को बाहर निकाल वेई को दे देता है और कहता है कि ये टेक्निक भी तुम्हारे यहाँ काफी ज्यादा काम आएगी, इसलिए तुम इसकी भी प्रैक्टिस करना। अब इस पर वेई वहाँ मान जाती है और उन दोनों को थैंक यू कहती है। पर तभी अब याओ याओ युवान से कहती है कि मैंने जिस टेक्निक को तुम्हें प्रैक्टिस करने को दिया था उसे तुम कब प्रैक्टिस कर कंप्लीट करने वाली हो। अब यह सुनते ही युवान वहाँ थोड़ा सा घबरा जाता है और तुरंत ही उसकी प्रैक्टिस करने को यहाँ से जाने लगता है। तभी अब अगले दिन वो जनरल वहाँ कह रहे होते हैं कि हम बस यहाँ से जनरल वी के क्लेन में पहुँचने ही वाले हैं, जिस पर युवान कहता है कि ऐसे तो हमें यहाँ से जाने में काफी ज्यादा लेट हो जाएगा, इसलिए आप थोड़ा स्पीड से यहाँ से वहाँ पहुँच जाएं और हमारे वहाँ पर पहुँचने से पहले ही सब कुछ अरेंजमेंट कर दें, हम लोग पीछे पीछे आते हैं। जिस पर वो जनरल वहाँ ऐसा ही करते हैं। तभी अब कुछ देर बाद हम एक रेड गर्ल को काफी सारे सोल्जर्स के साथ युवान के जनरल के पास आता हुआ देखते हैं, जहाँ वो दोनों ही एक दूसरे को ग्रीट करते हुए बात कर रहे होते हैं। पर तभी वो रेड गर्ल वहाँ कहती है कि प्रिंस युवान कहाँ है। तभी हम वहाँ युवान को देखते हैं जो वहाँ उन दोनों ही लड़कियों को काफी संभाल कर नीचे उतार रहा होता है, जो देखकर उस रेड गर्ल को वहाँ काफी अजीब लग रहा होता है। इसलिए वो वहाँ कहती है कि चलो अब तुम सभी लोग यहाँ से अंदर की ओर जा सकते हो।
अब इतना कहते ही वो यहाँ से अंदर की ओर चली जाती है, जिस पर युवान और बाकी सभी भी यहाँ से अंदर की ओर जाने लगते हैं। यहाँ की जगह को देखते हुए जहाँ काफी सारे लोग अपनी अपनी प्रैक्टिस कर रहे होते हैं, जिसके बाद हम वहाँ एक येलो गर्ल को देखते हैं जो वहाँ युवान को देख कहने लगती है कि तुम ही हो वो प्रिंस युवान जिसके बारे में मैंने बहुत सुना है, पर क्या तुम हमेशा ही अपने साथ में लड़कियों को लेकर चला करते हो? पर तभी अब हम वहाँ पर उस यंग प्रिंस के भाई कियान को युवान की तरफ आगे बढ़ता हुआ देखते हैं। तभी वो वहाँ गुस्साते हुए युवान से कहता है कि अच्छा तो तुम ही हो वो पर्सन जिसने यहाँ मेरे भाई का हाथ काट दिया था। अब इतना कहते ही वो वहाँ युवान से हाथ मिलाने लगता है, जिस पर दोनों ही वहाँ अपनी अपनी पावर्स को रिलीज करने लगते हैं। पर यह देख वो रेड गर्ल वहाँ कियान को ऐसा करने से मना कर रही होती है कि तुम यहाँ पर ये क्या कर रहे हो। पर तभी इधर यह देख वेई को भी वहाँ गुस्सा आ जाता है, तो वो वहाँ युवान की तरफ आगे बढ़ने लगती है। पर यह देख कर याया वहाँ वेई को रोक लेती है, जिसके बाद कियान वहाँ युवान से कहता है कि रात को मैंने एक छोटी सी पार्टी रखी है, तो तुम भी उसमें जरूर आना। यहाँ के सभी लोग तुम्हें देखना चाहते हैं, पर जरा संभल कर, क्योंकि यहाँ पर आने वाले लोग मारे जाते हैं और उनकी डेड बॉडीज भी यहाँ किसी को नहीं मिलती। अब यह सुनकर युवान कहता है मुझे इस बात की कोई फिक्र नहीं है। तभी अब कियान यहाँ से चला जाता है और अपने रूम में आने के बाद अपने फादर के जनरल से कह रहा होता है कि तुम जाकर फादर को ये मैसेज दे दो कि मैंने यहाँ पर सब कुछ संभाल लिया है और मैं उस प्रिंस युवान को तो यहाँ बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाला। उसने तो मेरे भाई का बस एक हाथ काटा था, मैं तो उसकी बॉडी को पूरा का पूरा ही काट डालूंगा। तभी अब रात के टाइम सभी लोग फायर कैंप लगा इंजॉय कर रहे होते हैं। तभी वो रेड गर्ल वहाँ युवान को उन लड़कियों की केयर करता हुआ देख कहती है कि आखिर तुम हमेशा इन लड़कियों के साथ में क्यों रहते हो, जिस पर इस बार तो वहाँ वेई को काफी ज्यादा गुस्सा आ जाता है, इसलिए वो वहाँ अपनी पावर को रिलीज करते हुए कहने लगती है आखिर तुम्हें इससे प्रॉब्लम क्या है, जिस पर वो रेड गर्ल वेई की पावर्स को देख उससे वहाँ तुरंत ही माफी मांगने लगती है, जिस पर युवान भी वहाँ वेई को इशारा कर देता है कि तुम उसे माफ कर दो, जिस पर वेई वहाँ ऐसा ही करती है और शांति से जाकर वहाँ बैठ जाती है। पर तभी वहाँ वो येलो गर्ल खड़े हो कहने लगती है कि युवान जरा बताओ तो यहाँ पर हमारे सोल्जर्स ज्यादा पावरफुल है या फिर तुम्हारे सोल्जर्स। और ऐसा इस गर्ल ने यहाँ पर जान करके कहा था ताकि उन दोनों ही सोल्जर्स के बीच में लड़ाई हो सके। पर हमारा हीरो युवान पहले से ही काफी ज्यादा समझदार था, इसलिए वो वहाँ उन दोनों ही सोल्जर्स की तारीफ करने लगता है, जैसे वो दोनों ही अपनी अपनी जगह पर एक स्ट्रॉन्ग और पावरफुल सोल्जर्स हैं। अब यह सब सुन उन सोल्जर्स को वहाँ काफी ज्यादा अच्छा लगता है, इसलिए वो वहाँ युवान की जय जयकार करने लगते हैं। अब इस बात का फायदा उठाते हुए कियान वहाँ कहने लगता है कि क्यों ना युवान तुम यहाँ हमारे साथ में एक कैजुअल सा फाइट करो, जिसे देखकर हम सभी लोगों को यहाँ काफी ज्यादा मजा आएगा और हम लोग तुम्हें यहाँ काफी अच्छे से भी जान सकेंगे। पर यह सुन वो जनरल वहाँ इसके लिए मना करने लगता है कि युवान अभी थक चुके हैं, इसलिए वो अभी फाइट नहीं कर सकते हैं। पर सभी लोगों के बहुत कहने पर युवान वहाँ मान ही जाता है और कहता है, चलो अब आ जाओ, किसको यहाँ मुझसे फाइट करनी है। तभी वहाँ जैसे ही एक पर्सन अपनी स्वॉर्ड को बाहर निकाल युवान पर अटैक करने को आगे बढ़ता है, वैसे ही युवान भी वहाँ अपनी ब्रश को बाहर निकाल उसके अटैक को ब्लॉक कर देता है, जिस वजह से वहाँ काफी तेज एनर्जी रिलीज होने लगती है। पर तभी अब युवान उसे यहाँ से पीछे कर उसकी स्वॉर्ड को ही यहाँ तोड़ देता है। अब यह देखकर सभी के सभी सोल्जर्स वहाँ काफी ज्यादा हैरान थे, पर वो लोग वहाँ युवान के लिए काफी ज्यादा खुश भी हो रहे होते हैं। पर यह देखकर कियान को तो वहाँ काफी ज्यादा गुस्सा आ रहा होता है। पर तभी अब दूसरी तरफ हम जनरल वी को देखते हैं, जो अपने बेटे के लिए काफी ज्यादा परेशान हो रहे होते हैं, जिसे वो जहर की वजह से काफी ज्यादा दर्द हो रहा होता है। इसलिए यह देखकर जनरल वी वहाँ सोचने लगते हैं कि अब मुझे यहाँ कुछ करना ही होगा, मैं यहाँ अपने बेटे को इस तरह से दर्द में नहीं देख सकता हूँ। और इसी के साथ हमारा ये एपिसोड एंड होता है फ्रेंड्स। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.